दोस्तों रोज कुछ नया सीखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक कर दें अगर आप भगवान शनिदेव के सच्चे भक्त हैं और अपने जीवन में उनकी ग्रपादरष्टी पाना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में जै शनिदेव, जै हनुमान लिख कर ही इस वीडियो की शुरुवात करें दोस्तों शनिवार का दिन शनिदेव को समर्बेथ होता है पुराणों के अनुसार शनिदेव सूरिदेव के पुत्र है प्रम्हा जी की आशिरवास से शनी देव का प्रभाव अपने पिता सूरी देव से भी जादा है हर मनुशे की राश में सूरी सिर्फ एक महिने रहता है चंद्रमा दो महिने दो दिन तक, मंगल डेड़ महिने तथा बुद्ध एक महिने तथा शुक्र एक महिने तक और प्रहस्पती 13 महिने तक रहता है लेकिन शनी देव किसी भी राशी पर भाई वर्श से लेकर 4 साथ वर्श तक रहते हैं किसी भी कुंड़ी में शनी आने के 3 महिने से पहले ही अपना प्रभाव दिखाना शुरू कर देते हैं हर मनुष्य के जीवन पर शनी 3 से 4 बार और हर मनुष्य के जीवन पर शनी का प्रभाव उसकी ग्रहों के अनुसार पड़ता है इसलिए व्यक्ति को जहां तक हो पाए शनीदेव की वक्रिद्रश्टी से बशना चाहिए दोस्तों आज हम आपको कुछ ऐसी वस्तुमों के बारे में बताएंगे जिसे आपको शनिवार के दिन नहीं खरीदना चाहिए क्योंकि इसे लेने से हमारे जीवन पर शनी दोश लगता है कश्ट बढ़ते हैं साथ ही हम यह भी जानेंगे कि इस दिन कौन सा कारे आपको नहीं करना है तो आए जानते हैं दोस्तों शनीदेव की पूजा करने से वे जल्दी प्रसन हो जात जीवन में सुक शांती बनी रहती है शनीदेव प्रसन हो जाएं तो रंक से राजा बना देते हैं लेकिन वहीं अगर वे क्रोधित हो जाएं तो राजा से रंक बना देते हैं इसलिए आपको भूल कर भी यह भूल नहीं करनी हैं आपको शनिवार के दिन भूल कर भी लोहा या उससे चुड़ी कोई भी चीज नहीं खरीदनी है। इस दिन आपको सुई से लेकर गाड़ी तक भी नहीं लेनी चाहिए। राजा विक्रमा दित्य ने शनीदेव को लोहे का आसन दिया था, जिस पर शनीदेव ने क्रोधित होकर अपनी वक्र द्रश्टी डाली थी। तब से यहां मानता है कि शनिवार के दिन भूल कर भी लोहे की वस्तुएं नहीं खरीदनी चाहिए। लेकिन इसके विप्रेट इस दिन लोहे के दान से शनीदेव प्रसन होते हैं और आप पर उनकी ग्रबाब बरस्ती हैं। इसका शुबफल आपको मिल सकता है। इसलिए अगर संभव हो तो लोहे का दान अवश्य करें। शनिवार के दिन तेल चाहिवा किसी भी प्रकार का हो। खाने का, पूजन का या लगाने का आपको इस दिन तेल नहीं खरीदना है। इस दिन घर में तेल लाने से व्यक्ति के जीवन में कश्ट और बीमारी बढ़ती है। इसके विपरीत शनिवार को शनिदेव को तेल शरूर अर्पित करना चाहिए। इस दिन उन्हें तेल चुहाने से वे अत्यनत प्रसन हो जाते हैं। हमारा उद्देश है कि सबका कल्यान हो। आप ही हमारे उद्देश में हमारा साथ दीचे और इस वीडियो को अपने फेस्बुक और वाट्सेप ग्रूप पर जरूर शेयर करिए। वही इस दिन शाया दान करने से या सरसो का तेल दान करने से शनी देव प्रसन होते हैं। आप पर उनकी ग्रपा बनी रहती है। ऐसे व्यक्ति के जीवन में सभी तरह की मुश्किलें दूर हो जाती हैं। और सुख और समर्थी बनी रहती है। शनिवार के दिन काले दिल भी नहीं खरीदने चाहिए। यू तो शनिवार के दिन काले दिल का दान करना शुब माना गया है। लेकिन इस दिन घर में काले दिल का आगमन शनीदेव का आगमन दर्षाता है, इसलिए शनिवार के दिन काले दिल ना खरी दें, वहीं यदी आपके घर में पहले से ही दिल रखे हैं तो शनिवार के दिन यदि आप स्वयम के शरीर के ऊपर से साथ बार काले तिल का उतारा कर लें और इसे ले जाकर आसपास के पीपल के पेड की जड में डाल दें तो आपके जीवन से भयंकर से भयंकर दिक्कत कष्ट साठे साती दोश सब दूर हो जाता है शनिवार के दिन भूल कर भी जाडु नहीं लानी चाहिए इस दिन लाई गई जाडु आपके धन को नुकसान पहुचाती है आपको धन का नुकसान होता है वही शनिवार के दिन चम्रा या चम्रे से बढ़नी कोई भी वस्तु जैसे की बेल्ट, पर्स या इत्याती चीज़ें आपको नहीं लेनी चाहिए यह आपके जीवन पर अशुफल देती है इसे आपकी सफलता में रुकावट आती है शनिवार की दिन कोईला घर में लाना वर्जित होता है कोईला काले रंग का होता है जिसे घर में लाने का अर्थ है कि आप शनिदेव के स्वरूप को घर ला रहे हैं दूसरा यह इंधन होता है माना जाता है कि शनिवार के दिन किसी भी प्रकार का इंधन घर में नहीं लाना चाहिए इसे लाने से आपके घर में पुरे समय की शुरुवात होती है शनिवार की दिन नमक खरीदने से भी परहेज करना चाहिए इस दिन घर में लाया गया नमक आपके घर में बीमारियों को बढ़ावा देता है आपके उपर कर्ज बढ़ता है शनिवार के दिन स्याही बिल्कुल नहीं खरीदनी चाहिए ये आपको अप्यस्त या कलंके दिखा सकती है। शास्त्रों के अनुसार शनीदेव को न्याय पालक का इस्थान दिया गया है। राजा हो या रंग कोई भी उनके प्रभाव से नहीं बच सकता। शनीदेव की वक्र द्रश्टी धनी से धनी लोगों के छक्के छुड़ा सकती है और उन्हें सड़क परड़ा सकती है। दोस्तों शनीदेव की खासियत ये है कि ये हमारे जीवन में धीरे धीरे आते हैं और धीरे धीरे ही जाते भी हैं। वे व्यक्ति के जीवन में लंबे समय तक रहते हैं यदि हम जीवन में कोई भी गलत काम करते हैं तो शनीदेव निश्य ही हमें उसका दंड देते हैं और वे हमें हमारे कर्मों के अनुसार ही फल देते हैं इसलिए हमें अपने जीवन में कोई भी ऐसा काम नहीं करना चाहिए जिससे की शनीदेव हमसे रुष्ट हो जाएं ये तो हमने जान लिया कि किन चीज़ों का दान नहीं करना चाहिए अब हम आपको बताते हैं कि इस दिन आपको कौन सी भूल नहीं करनी हैं तो दोस्तों शनि नहीं भेजना चाहिए इस दिन विवाहित पुत्री को ससुराल भेजने से उसके वैवाहिक जीवन में दुख तकलीफ कश्ट बढ़ जाता है इसलिए इस दिन विदाई ना करें शनिवार के दिन आपको दूद दही का सेवन नहीं करना चाहिए यदि आप इसका सेवन करती हैं तो दूद में हल्दी या गुड मिला कर पिए वहीं शनिवार के दिन आपको बैंगन आम का अचार इन सब के खाने से परहेज करना चाहिए यदि आपके उपर शनिदोश है तो भूल कर भी बैंगन ना खाए वहीं शनिवार के दिन आपको शराब का सेवन भूल कर भी नहीं करना है नहीं घर में उसे ले कर आना है ऐसा करने से आपको शनीदेव की कुद्रश्टी का सामना करना पड़ सकता है आपके जीवन में भारी तूफान आता है इस दिन आपको नाखून या बाल नहीं काटने चाहिए इससे आप पर शनीदेव की कुद्रश्टी पड़त है जीवन में भारी नुकसान होता है दोस्तों अगर शनिवार के दिन संभा हो सके तो आपको ये काम जरूर करना है आप एक किलो चावल का दान जरूर करें इस दिन आप ये चावल किसी गरीब व्यक्ति को दान कर दें इससे शनिदेव प्रसन होते हैं शनिदेव आपके भर देते हैं वहीं आप इस दिन काले रंग की वस्तुओं का भी दान करें यह शुब माना जाता है इस दिन आप काले जूते छाता या किसी भी काली वस्तु का दान कर सकते हैं आशा है कि यह वीडियो आपको पसंद आई होगी और भी जानकारी के लिए स्क्रीन पर दिखने वाली वीडियोस को भी एक बार जरूर देखें जै शनी देव जै हनुमान जै श्री राम